हेलो तो स्वागत है आपका मैं मिस्टर बास्टर्ड हाजिर हूँ आपके सामने एक और नई वीडियो लेकर और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ लेजेंडरी मुवी के लेजेंडरी सीन जिनको देखकर आपके दिल और दिमाग के साथ सरीर के हर छेट से एक ही बात निकलेगी देखो मुझे साउथ की लेंगवेज तो नहीं आती पर मैं इतना समझ गया हूँ कि इस सीन में ये बंदा आता है और अपने हीरो को बोलता है कि आपके बाई या दोस्त आइ थिंक बाई ही होंगे क्योंकि फिल्मों में ऐसा प्यार सी बाईों के लिए दिखाया जाता है तो आपके बाई आपसे मिलने के लिए कड़ी तुमें पेदल नंगे पेर आ रहे हैं और बस ये सुनकर अपना हीरो भागा भागा जाता है और उनको देखकर सोचता है कि इसा क्या किया जाए जिससे इनके पेर न जले तो व้ उनका पेयरों के अपने कंदौ पर रखाता है और उनको हाथों के बल चल्वाता है जिए दिमाग लेगा यार क्या दिमाग लगा पता नहीं वह कौन से नश्यां जिन को करने के बाद लोग इसे लेजनरी सीन क्रियेट करते हैं और ये बंदा ये बंदा तो लेजनरी सीन का किंग है क्योंकि ये केले से लोगों को मार देता है और इतना ही नई होम मेट इलेक्ट्रिक हार्ट से अपनी जीएप की लाइफ तक बचा लेता है इसलिए कहता हूँ कि जब तक देश में सिनिमा है इस सीन में इसका पेर सिर्फ यहां पर टच हुआ है इतने से इसका पेर ही अलग हो गया वो भी ऐसे जैसे किसी ने प्रोपर शेप देकर काटा हो सची बता रहा हूँ यार मैंने आज तक कभी ऐसा सीन नहीं देखा इस मूवी के जो भी डाइरेक्टर है ना एक अलग से ओसकर की घाड़ी बरके उनके घर पर बिज़ा दो यार प्लीज बस बस यार मेरा हो गया मैं इन्हें और नहीं जेल सकता नई नई मैं इन्हें और जेली नहीं सकता मुझे बस अपने गर जाना है मुझे अपने गर जाना है मुझे गर जाना है नई यार मतलब क्या खाकर इन फिल्म वालों ने ये सीन सोचा होगा असर मेरे पास एक बहुत मस्त सीन है अपनी फिल्म के लिए अबे क्या बात कर रहा है बे तनिक बता तो जरा जी सर हम अपनी फिल्म में एक रेसिंग करवाएंगे जिसमें हीरो भागता है और रेस के बीच में जो वो बोर्ड होता है जहां कूदना पड़ता है वहाँ पर अपने हीरो का पेर टच होता है और उसका पेर ही कटकर अलग हो जाता है लेकिन हमारा हीरो फिल भी बागता है और रेस को जीत जाता है अरे बाबुहा बहुत मस्त प्लान है रह तोहार ओके तो इस सीन में ये लड़की अपनी इज़त बचा कर भागने लगती है वो विल्लन पानी का केन फेकर मारता है जिससे ये लड़की हवा में उटने लग जाती है मेरे को कुछ बोलना ही नहीं है बस ये था क्या ये क्या था नहीं मतलब ग्रेविटी नाम की कोई चीज होती है या नि इस दर्ती पर या न्यूटन पागल था जो कुछ भी बोलकर चला गया अल्राइट आज के वीडियो में बस इतना ही अब अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो हम मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ सब्सक्राइब के लिए धन्यवाद